हलो एवरीवान आई वल्कम यौल टू स्टडी आएक्यू और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कालेशवरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट के वारे में क्लिप प्रोजेक्ट ये तना ग्लैमरस साउंड नहीं कर रहा होगा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट ठीक है तिलंगाना का एक प्रोजेक्ट है मगर ये प्रोजेक्ट की कॉस्ट है 80,000 करोड रुपे करीब 11 बिलियन डॉलर से भी जादा पूरा पाकिस्तान का जो साल भर का डिफेंस बजेक्ट होता है वो भी 11 बिलियन डॉलर्स नहीं होता उतने का ये इरिगेशन प्रोजेक्ट है और ये तेलंगाना में लाखों किसानों के लिए एक वरदान सावित होगा बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है दुनिया का सबसे बड़ा लिफ्ट इरिगेशन इजिप्ट और USA के लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट को ये इसने पीछे छोड़ दिया है and we should all be proud of this sad बात है के mainstream media इसको इतना cover कर नहीं रहा हम लोग तो खेर UPSC perspective से इसको पड़ रहे हैं तो इसलिए cover कर रहे हैं मगर मैं मानता हूँ के देशवासियों को भी इसके बार to discuss as always but before we begin UPSC 2020 की तियारी आप घर बाड़े शुरू कर सकते हैं विदार पैन डाइव कोर्स जिने आप पर चेस कर सकते हैं studyaq.com पे या फिर आप इस नमबर पे call भी कर सकते हैं 9580048004 इस irrigation project की आजकल बादचीत क्यों हो रही है क्योंकि इसको inaugurate कर दिया जा चुका है अब यह functioning है recently इसको inaugurate किया था तेलंगाना के chief minister के चंदर शेखर राव ने और इस पूरे project को construct किया था MEIL यानि Mega Engineering and Infrastructure Limited ने now of course बाकी जो states हैं आसपास की states उनके chief ministers भी inauguration के time यहाँ पे present थे for example चीफ minister देवेंदर फदनवेस और उसके लवा आंदर प्रदेश के chief minister वाईयस जगमोन डेडी भी यहाँ पर मौजूद थे और इस project को ना सिर्फ इंडिया में दुनिया भर में cover किया जा रहा है यहाँ आप आप सकते हैं Washington Post उसके लवा New York Times हर जगा इस massive irrigation project को cover किया जा रहा है क्योंकि इसकी cost ही जैसे मैंना को बताया 80,499 करोड रुपीज है इस project के बारे में समझने से पहले एक बार तिलंगाना की जो location है मैप में यह प्रॉपरली समझ लो यहाँ पर आप देख रहे हैं यह है हमारा प्यारा भारत यहाँ पर मैंने specially तिलंगाना को mark कर रखा है यह है तिलंगाना तिलंगाना की राजजानी है हाईदराबाद और आ आपको बड़े मैप पर दिखाना चाहता हूँ नॉर्दन तिलंगाना में यहाँ पर आप देखोगे के दो नदी आ रही है यहाँ पर एक नदी यहाँ से आ रही है और एक नदी यहाँ से आ रही है जो यह नदी आ रही है यह है गोदावरी बहुत ही famous नदी है इसके बारे मैं आपने काफी सुना होगा ठीक है तो this is गुदावरी यहां से आ रही है और उसके बाद यहां पे आके एक और नदी से यह मिल रही है यह नदी है प्रनहिता रिवर P-R-A-N-H-I-T-A प्रनहिता रिवर तो प्रनहिता और गुदावरी यहां पर मिलती है कालेश्वरम के करीब कालेश्वरम एक बहुती spiritual जगा है यहां पर एक मंदिर भी है काफी आस्ता है लोग की उस पर और यहीं पर यह दोनों नदियां मिलती है अब क्या है के यह दोनों नदियों का यहां पर flow बहुती तेज होता है काफी पानी यहां से गुजरता है मगर इस पानी का use काफी है तक limited है क्योंकि तिलंगाना के बहुत सारे farmers आपको Central तिलंगाना और Southern तिलंगाना में मिलेंगे जहाँ पर पानी की availability इत्ती जादा है नहीं तो यहाँ पर सरकार ने यह सोचा कि क्यों ना हम ऐसा lift irrigation project बनाए जिससे यहां से पानी all the way हम Southern parts तक लेके जाए अब सुनने में काफी basic लगता है कि पानी एक जगा से दूसरी जगा हम पुचा रहे है मगर यह इत्ता simple नहीं है इत्ता simple इसले नहीं है क्योंकि जो यह वाला part आप देख रहे हैं यहाँ पर कलेश्वरम के आसपास का जो part है यह जो area यह वाला नीचे को है मतलब कि यह नीचे lower area है आप जैसे जैसे यहाँ पर नीचे जाओगे मतलब south की तरफ जाओगे यह area elevated है मतलब कि यह area उठा हुआ है तो problem तो बहुत बड़ी है आप सिरा सिरा यहाँ पर कोई आप रास्ता बनाकर river का फ्लो मोर नी सकते कि आप सिधा north से लेकर south तक पानी भेज़ दोगे तो जरूरत थी एक lift irrigation project की जिसमें हम basically बहुत सारे pump stations बनाएंगे उससे पानी पहले एक बरा से दूसी जगा जाएगा फिर वहाँ पर artificial pump होंगे literally motors होंगी वो पानी को और उपर खकेलेंगी फिर एक slope बनाये जाएगा पानी और उपर जाएगा यहाँ पर आजाएगा फिर पानी और उपर जाएगा यहाँ पर आजाएगा और इस तरीके से हम सदन तिलंगाना तक भी पानी भेज सकते हैं लिटरली हम electricity इस्तेमाल करके 1000 MW electricity इस्तेमाल करके पानी को एच जगा से दूसी जगा भीजेंगे इस lift irrigation project से इस project की शुरुवात होती है मेदी गदा बराज से यहाँ पर आप देख रहे हैं यह है मेदी गदा बराज यहाँ पे इंस्टॉल करके हैं फिर यह जो pumps हैं यह पानी को आगे भेजते हैं जो naturally possible नहीं है क्योंके of course यह वाला area जो है यह elevated है compared to this area तो इसलिए मैं कहूंगा यह project genuinely एक बहुत ही बड़ा engineering marvel है तो यहाँ पे के लिए कुछ photos प्रिजेंट करना हूँ उससे आप समझ पाएंगे कि यह project कितना जादा huge है यह photo है यह इसका एक aerial shot है बराज का जो मैंने आपको भी map में दिखाया था फिर यह pump stations है हर कुछ kilometers में उन्होंने pump stations इंस्टॉल कर रखे हैं यह pump stations अभी के लिए तो यहाँ पे खाली है यह पानी को यहाँ पर basically push करेंगे upwards और पानी आगे बढ़ता रहेगा अब यह मैं आपको बदादू कि आज के टाइम में किलाशवरम lift irrigation project दुनिया का सबसे बड़ा lift irrigation project है इससे पहले दुनिया का सबसे बड़ा lift irrigation project था Colorado lift scheme in America और great man-made river in Egypt किलाशवरम irrigation project में primarily हम तीन बराज़ का यूज करेंगे बराज बेसिकली पानी को रोग के रखता है उसके लब 1531 km के gravity किनाल होंगे मतलब के पानी को और उपर भेजेंगे वो 203 km की यहाँ पे tunnel होंगी 20 lift होंगी और 19 pump houses जो मैं आपको अभी यहाँ पर दिखाएदे pump houses जो पानी को और उपर रखे लेंगे और 20 reservoir बनेंगे क्योंगे जहाँ पे पानी जा रहा होगा उसको वहाँ पे store भी कर लेंगे वो लोग 37 lakh acres का land irrigate होगा अब obviously यहाँ पे आप पूछेंगे के तो हम electricity सेवाल कर रहे हैं तो कितनी electricity यहाँ पे लगेगी total यहाँ पे initially 4,992 megawatt electricity हम यूज करेंगे बाद में इसकी requirement बढ़कर करीब 7,100 megawatt भी हो जाएगी इतने सारे पानी को lift करने के लिए मगर मैं कहूंगा यह सब worth it है क्योंकि इससे लाखों किसानों का कल्यान होगा और तिलंगाना में जो farmer suicide rate है वो भी काफी अत्तक कम होगा जो of course सबसे अच्छी बात है सबसे राद दुख यही होता है कि हमारे देश में farmer suicide करते हैं अगर farmers की suicide रुखने के लिए हम कोई भी कलाम उठाएं that is a welcome step तो finally पानी का जिस तरीके से भाव होगा यह मैं आपको इस map के जरीए दिखा देता हूँ अभी जो बड़ा मैब था वहाँ पे मैंने आपको मेरी गदा दिखाया था सबसे पहला जो बराज था तो मैं यहाँ पे zoom in कर दूँगा आपके लिए तो यहाँ पे मेरी गदा से पहले हमने गुदावरी river जो है उसका रुख मोड़ा पानी यहाँ पे actually river का रुख तो नहीं मोड़ा river भी आगे flow करती रहेगी basically कुछ पानी यहाँ पे divert किया इस बराज से उसके बाद हम यहाँ पे इसको इस तरीके से flow करवा के all the way यहाँ पर इसकी जो final destination है कॉंडा पंचामा यहाँ तक पहुचा देंगी ठीक है तो यह पूरी इसकी एक trajectory होगी पानी की और this is pretty much all you need to know about this engineering marvel that's all I have to say in this video thanks for listening and as always God bless you all